नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज एक ऐसा ट्यूटोरियल दे रहा है जिसमें मतलब हम जिस तरीके से काम करते हैं उसका ऊपर थोड़ा कुछ आइडिया आप लोगों को बोलेंगे। मतलब हम ऐसे काम करते हैं, अगर पसंद होगा तो आप लोग वही तरीके से काम कर सकते हो। तो पहले हम बोल रहे हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन था, एक्सट्रीम जूम हो गया, मान लीजिए ये एक्सट्रीम जूम हो गया तो उधर भीतर में घुस गया है, मतलब ये पेज चेंज नहीं हो रहा है। तो क्यों नहीं हो रहा है चेंज? तो ये छोटा सा एक बटन है ऑटो स्क्रॉल, इसको इनेबल करोगे तब चेंज होगा। तो हम लोग चला तो और ये ये प्रॉब्लम मतलब इसके ऊपर बहुत दिन पहले हम बोल चुका है ऑलरेडी, फिर भी क्वेश्चन कर रहे हैं लोग, तो इसीलिए बोल दिया है। और ये आते हैं किधर से, प्रेफरेंसेस का अंदर आप लोग अगर जाओगे तो ट्रांसपोर्ट में जाओ, और ये जो आपका स्टेशनरी कर्सर अगर करोगे, ओके करोगे, तो ये ऑटोमेटिकली पीछे पीछे चलेगा, स्क्रीन को लगेगा पीछे चल रहा है, मगर ये ऑन होना चाहिए, ये अगर ऑन नहीं होगा तो नहीं होगा, तब चलेगा। तो ये छोटा सा प्रॉब्लम था, तो इसको हम लोग शॉर्ट की, ऑटो स्क्रॉल का शॉर्ट की देख लीजिएगा क्या है, वो उसको प्रेस करेगा, जैसे कि स्नैप का शॉर्ट की होता है जे, शॉर्ट शॉर्टकट की होता है जे। तो ठीक है, मतलब ये छोटा सा एक प्रॉब्लम था। तो अगर हम लोग जूम आउट करेंगे तो ये ये जो जगह है शो ओवरव्यू जो है, ओवरव्यू का मतलब है अभी हम लोग कौन सा पोजीशन में है, और अगर हम लोग मैक्सिमम जूम करेंगे तो ये जगह मतलब जो फेडेड, मतलब जो जगह डार्क है वो जगह हम लोग देख पा रहे हैं अभी, बाकी जो जगह है हम लोग देख नहीं पा रहे हैं। ठीक है, ये तो बहुत ही पुराना क्वेश्चन था, तो ये इसको सॉल्व कर दिया। अभी हम लोग आते हैं क्या, बहुत सारे लोग काम करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं और टेक लेते हैं, सिंगर का काम करते हैं, बूस्टिंग करना करने के लिए कोशिश करते हैं, मास्टरिंग इफेक्ट डालते हैं, बहुत सारा कुछ करते हैं। तो हम कैसे काम करते हैं उसके ऊपर आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया दे दे रहा है। तो देखिए, ये अगर वोकल होगा, ठीक है, ये अगर वोकल होगा, इसको इसको आप लोग पकड़ लीजिए, वोकल ट्रैक है। तो हम क्या करते हैं इसका पैरेलल, मतलब हम लोग जो देख पा रहे हैं इसको अगर सिलेक्ट करके अगर हम लोग audio में जाएंगे, स्टैटिस्टिक्स जो देखेंगे तो ये जीरो डीबी है, जीरो डीबी है, और जीरो डीबी का हिसाब से हम लोग एकदम सही सही तरीके से हम लोग रिकॉर्डिंग किए हैं। तो ये रिकॉर्डिंग करने के लिए हम लोगों को एकोस्टिक्स अच्छा लगेगा। कोई भी अगर हम लोग सैम्पल्स यूज़ करते हैं, बहुत सारा सैम्पल्स का साइट है, फ्यूचर लूप देख सकते हो, लूप मास्टर देख सकते हो, बहुत सारा जगह है जिसमें आप लोगों को डायरेक्टली ऑनलाइन परचेस करना पड़ेगा, तो वो जगह से आप लोग ले सकते हो। कोई भी सैम्पल्स, मतलब इंडियन सैम्पल्स बोलिए, कुछ हिप हॉप का बोलिए, बहुत सारा सैम्पल्स आप लोग ले सकते हो। फिर भी हम बोल रहे हैं जो हम लोग रिकॉर्ड किया है ये सबसे बेस्ट क्वालिटी का रिकॉर्ड है। तो पहले पहले शुरू शुरू में ऐसा टाइप का बेस्ट क्वालिटी रिकॉर्डिंग होगा नहीं आप लोगों को, तो आप लोगों को तीन रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा। एक audio ट्रैक लेते हैं, सॉरी इसको इसको हम लोग रिमूव कर देते हैं, पहले हम लोग एक मोनो ट्रैक लेते हैं, ठीक है। तो मोनो ट्रैक में हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, तो ये वोकल वन होगा, वी वन हम कर देते हैं, ठीक है। तो इसका पैरेलली वी टू होगा और वी थ्री होगा, दो ले लेते हैं और वी टू और वी थ्री हो गया। तो पहले में हम लोग जब रिकॉर्ड करेंगे तो ये जो ये जो है toggle time base between musical and linear, Cubase में क्या होता है बाय डिफॉल्ट ऑन रहता है, इसको ऑफ कर देंगे। क्यों करेंगे ये पहले पहले ट्यूटोरियल में हम बोला है, ऑलरेडी बोल चुका है। तो लीनियर क्या होता है, musical क्या होता है, तो उसके हिसाब से हम बोल चुका है, थोड़ा देख लीजिएगा पिछले ट्यूटोरियल में। तो इसमें क्या है, इसको पकड़िए पहला टेक हमारा, तो ऐसा हुआ है, ठीक है, ऐसा हुआ है, मतलब हम इसको कम करके दिखाया है, ऐसा हुआ है। तो ये जो हुआ है हम लोग थोड़ा सा दूसरी बार एक रिस्क ले सकते हैं, जैसे कि इसको कॉपी करके आ, इसको सिलेक्ट करके हम कॉपी करके दूसरा ट्रैक पर आते हैं, इसको पेस्ट कर देते हैं। सेकेंड बार जो टेक लिया है ऐसा टाइप का हुआ है, और थर्ड बार का जो टेक लिया है वो एकदम ज़ीरो डीबी का हुआ है, इसको हम लोग ज़ीरो डीबी कर देते हैं, हो गया। तो तीनों जो अलग अलग टेक है हम लोग इसके ऊपर नहीं जा सकते। जैसे कि आ, जो लास्ट हम लोगों को टेक है वो अगर एम्पलीट्यूड में ज़ीरो डीबी दिखाएगा तो मतलब आ, इसमें जो स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स में पीक पीक एम्पलीट्यूड जो होता है वो अगर ज़ीरो डीबी दिखाएगा तो उसके बाद हम लोग कुछ नहीं करेंगे, मतलब वो फाइनली है, मतलब उससे अच्छा नहीं हो सकता है, एकदम उससे अच्छा नहीं होगा भी, क्योंकि उससे अगर ज़्यादा हम लोग पीक देने के लिए कोशिश करेंगे तो फट जाएगा साउंड। तो हम लोग अभी क्या करेंगे, देखिए cubase में और Nuendo में कोई भी कोई भी सॉफ्टवेयर में हम लोगों को बहुत अच्छा तरीके से एडिटिंग का बहुत शॉर्ट की बहुत अच्छा दिया है। जैसे कि हम लोग वन प्रेस करें तो ऑब्जेक्ट सिलेक्शन, टू प्रेस करें तो वो ऊपर का ये जगह ये जगह आप लोग थोड़ा फॉलो करिए, टू प्रेस करें तो इसका हो जाएगा सॉरी एक मिनट, टू हो गया रेंज सिलेक्शन, थ्री हो गया स्प्लिट, फोर हो गया ग्लू, फाइव हो गया इरेजर, सिक्स सिक्स हो गया जूम, सेवन हो गया म्यूट, एट हो गया पेंसिल, नाइन हो गया प्ले, और टेन तो होता नहीं है। मतलब वन टू थ्री फोर ऐसा करके हम लोग कर सकते हैं। तो देखिए हम लोग क्या करते हैं, एक एक काम करते हैं, जब हम लोगों को मान लीजिए वोकल का टेक है, कोई जगह पर प्रोनाउंसिएशन थोड़ा गड़बड़ हुआ है, जो इसमें है, इसमें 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 जो प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ हुआ है, ये जगह गड़बड़ हुआ है, हम थोड़ा मार्क कर देते हैं, ये जगह गड़बड़ हुआ है, प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है, तो जूम करना पड़ेगा, तो हम लोगों को दूसरा जगह से ले आना पड़ेगा। तो दूसरा जगह किधर है, अगर इधर हम लोग इधर से ले सकते हैं, नहीं तो इधर से ले सकते हैं। तो अगर इधर से लेंगे तो हम लोग क्या करते हैं, इसको थोड़ा कटिंग करते हैं, इसको कटिंग कर देते हैं, इसको ऐसा ऐसा कट कर देते हैं, फिर इसको ऑब्जेक्ट सिलेक्शन करके इसको नीचे में ले आता है, खींच के ले आता है, तो ये ऊपर का आ गया। तो हम लोग ऐसा नहीं करेंगे, तो ऐसा नहीं करके हम लोग थोड़ा सा क्या करेंगे, रेंज सिलेक्शन करेंगे। जैसे कि इसको रेंज सिलेक्शन कर दिया, ठीक है, इसको कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी प्रेस करके कॉपी कर लिया। उसके बाद जो ट्रैक में हम लोग देना चाहते हैं इसको सिलेक्ट करके जो जगह पर देना चाहते हैं कंट्रोल भी कर देते हैं। तो क्या होगा, आ, इसमें आप लोगों को सुविधा ज़्यादा होगा। जैसे कि एक दो तीन हम लोग चूज़ कर सकते हैं, एक दो एक दो तीन चूज़ करके हम लोग कोई भी कर सकते हैं, और कटिंग करने में थोड़ा सा टाइम टाइम भी लग जाता है। तो प्रोनाउंसिएशन के लिए हम लोगों को देखना पड़ेगा कौन सा टेक में प्रोनाउंसिएशन अच्छा हुआ है, और उसका हिसाब से हम लोग क्या क्या इसको कर सकते हैं, मतलब आ, किसका क्वालिटी सबसे अच्छा है। तो हम ये तीनों को टैली करके करके देखते हैं। देखिए पूरा गाना तो आप लोगों को लेना नहीं पड़ेगा, जैसे कि गाना का मिडिल में म्यूज़िक होगा और पहले भी म्यूज़िक होगा, जैसे कि प्रील्यूड बोलते हैं, प्रील्यूड होगा, उसके बाद सॉन्ग ये होगा, मतलब ऐसा टाइप का होगा गाना। पेंट में दिखाते हैं, एक मिनट, पहले म्यूज़िक चलेगा, उसके बाद गाना है, उसके बाद म्यूज़िक चलेगा, उसके बाद गाना है, उसके बाद म्यूज़िक चलेगा, उसके बाद गाना है, तो ऐसा टाइप का होगा। तो ये जो जगह है ये म्यूज़िक का जगह है। तो हम लोग जब गाना रिकॉर्ड करेंगे तो ऐसा करके हम लोगों को ये जगह, जैसे कि गाना का ये जगह होगा और बाकी जगह ठीक है, बाकी जगह म्यूज़िक है, म्यूज़िक को हम लोग दूसरा तरीके से देख लेंगे। फिर भी आ, जो गाना को हम लोग अच्छा तरीके से करना चाहते हैं तो वो गाना को कॉपी करके हम लोग ऐसा ऐसा करके शॉर्टकट की यूज़ करके हम लोग कर सकते हैं। तो ये हो गया एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट है, ये कॉर्ड्स का बारे में थोड़ा सा बातचीत कर लेते हैं। कॉर्ड्स का बारे में हम लोग देखा था आ, कैसा कैसा कॉर्ड लगते हैं। तो अगर मेजर का हिसाब से हम लोग जाएंगे, जैसे कि सी मेजर, सी हेलो, सी कॉर्ड का हिसाब से हम लोग किस टाइप का कॉर्ड लगा सकते हैं, मतलब गाना में कैसे हम लोग लगा सकते हैं। जैसे कि हम एक आ, थोड़ा सा हमारे एक्सपीरियंस के बारे में बोल रहे हैं, जैसे कि सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, सा हो गया। तो आठ नोट, आठ नोट नहीं सात नोट है। तो सा में हम लोग जब कोई भी गाना होगा तो सी यूज करेंगे, ठीक है। जब रे होगा तो जी यूज़ करेंगे। हमारा keyboard का ट्यूटोरियल देखेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। गा में सी यूज़ करेंगे, मा में एफ यूज़ करेंगे, पा में सी करेंगे, धा में एफ करेंगे, नी में जी करेंगे और सा में सी करेंगे। तो देखिए इसमें एक कॉम्बिनेशन है, जैसे कि रे और नी सेम हो गया और धा और मा सेम हो गया, अब बाकी जगह में सी है। तो इसका अगर रिलेटिव माइनर हम लोग यूज़ करेंगे तो ये जगह पर हम लोग ये जगह सी यूज़ कर कर सकते हैं और ये सी का जगह में हम लोग ए माइनर यूज़ कर सकते हैं, हो गया। फिर हम लोग सी कर सकते हैं, फिर ए माइनर कर सकते हैं, अच्छा लगेगा। आ, इसके हिसाब से अगर हम लोग जाएंगे जी, जी का पहले जी रखेंगे और सेकंड जो जी अगर आएगा तो वो जगह पर हम लोग ई माइनर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो माँ है, माँ में हम लोग एफ लगा सकते हैं, पहले का माँ में एफ लगा सकते हैं और सेकंड का माँ में हम लोग डी माइनर लगा सकते हैं। तो क्या हुआ, कितना कॉर्ड हम लोगों को निकल गया। तो देखिए ए सी हो गया, ए कॉर्ड हो गया, मतलब सागापा हम लोगों को एक साथ बजाना पड़ेगा। सी हो गया, जी हो गया, एफ हो गया, ए माइनर हो गया, डी माइनर हो गया, ई माइनर हो गया। तो छह कॉर्ड्स अलग अलग हो गया। ये मेजर का गाना में हम बोल रहे हैं। नॉर्मली मेजर का गाना में, सी मेजर का गाना में ऐसा ऐसा कॉर्ड हम लोग यूज कर सकते हैं। तो आप लोग थोड़ा इसको, इसका ऊपर थोड़ा कल्चर करिए, मतलब आप लोग थोड़ा करके देखिए क्या हो रहा है। अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब कौन सा टाइप का कॉर्ड आप लोगों को देना चाहिए, तो आप लोग आ, हमको इन्फॉर्म कर सकते हो। इन्फॉर्म करके हम आ, मतलब कमेंट में लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कमेंट में लिखो, जो इस इस सॉन्ग में हम लोग कैसा कैसा कॉर्ड डाल सकते हैं तो उसका हिसाब से हम कुछ गाइड कर सकते हैं। जैसे कि सी अगर माइनर का हो जाएगा तो माइनर में थोड़ा कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा है तो पहले ही हम बोल चुके हैं। मेजर का अगर होगा तो उसका हिसाब से हम लोग मेजर में ऐसा ऐसा जगह जा सकता है। अभी क्या है, होता है कुछ एक्सीडेंटल कॉर्ड होता है, कुछ अलग टाइप का कॉर्ड होता है, तो उसका स्केल के बारे में भी हम लोग बातचीत करेंगे। तो बेसिकली आज का जो ट्यूटोरियल था उसका ट्यूटोरियल ये था, शॉर्टकट की का हिसाब से हम लोग जब काम करते हैं ना, मतलब माउस लेके हम लोगों को ऐसा ऐसा क्लिक करना पड़ता है, ऐसा ऐसा क्लिक करना पड़ता है। तो ये हम लोग नहीं करके हम लोग को एक दो तीन चार पाँच छः ये बटन को यूज़ करके हम लोग कर सकते हैं। और जिसका जो मैक्सिमम क्वालिटी है, मतलब अगर हम लोग रिकॉर्डिंग करने का बाद आप लोगों को अगर इसको audio को देख देख के आप लोगों को लगेगा जी ये पीक वॉल्यूम हो गया, पीक एम्पलीट्यूड अगर जीरो डीबी का ऊपर हो गया तो ये तुरंत कैंसिल कर देना चाहिए, मतलब ये चलेगा नहीं। जीरो डीबी का अगर ऊपर हो गया तो चलेगा नहीं, क्योंकि उसका साउंड ऑलरेडी फट चुका है, तो आप लोग उसको लेके कुछ फ़ायदा नहीं कर सकते हो। कम में होगा, कम में रिकॉर्ड करो, उसको थोड़ा बूस्ट कर सकते हो, मगर ज़्यादा कम होने से दिक्कत है। मतलब अगर ये इस टाइप का रिकॉर्डिंग हुआ है तो इसको बढ़ा के हम लोग कितना दूर कर सकते हैं, मैक्सिमम ऐसा कर सकते हैं। ज़्यादा बढ़ाएंगे तो क्या होगा, वो साउंड फट जाएगा, मतलब साउंड का कोई क्वालिटी नहीं रहेगा, मतलब क्लैरिटी डैमेज हो जाएगा इसका। तो इसीलिए ये हमारा एक हम ऐसे ऐसे रिकॉर्ड करते हैं, तो आप लोग थोड़ा ऐसे काम करके देखो और क्या हो रहा है हमको बोलो, कमेंट करके बोलो, और प्लीज़ हमको फ़ोन मत करो, हमको व्हाट्सअप करो, हम कोशिश करेंगे इसके ऊपर बोलने का, मतलब आपका जो प्रॉब्लम है उसका ऊपर ट्यूटोरियल देने का कोशिश करेंगे। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.